सर्दियों में पूरी खाने का अलग ही आनंद होता है और वो भी चने की सत्तू वाली। तो फ्रेंड्स, मैं दीपाश्री स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Deepashree kumari में। तो फ्रेंड्स, मैं लेकर आई हूँ चने की सत्तू वाली पूरी और इसके साथ धनिया और Amla की चटनी। तो फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो sattu ki puri बनाने के लिए हमने यहाँ 250 ग्राम सत्तू लिए हैं और एक बड़े साइज के प्याज को हमने इस तरह से बारीक काट कर रख लिया है और अदरक लहसुन को हमने कूच कर रखा है, हरी मिर्च को भी हमने कूच लिया है और ये धनिया पत्ता है और यहाँ हमने आधी नींबू लिए हैं, इसका रस हम डालेंगे। और यहाँ पे हमने एक बड़ा बर्तन लिया है, इसमें हम सत्तू डाल लेते हैं। तो सभी सत्तू को हमने इसमें डाल लिया है और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ मिर्चा, अदरक, लहसुन और प्याज इन सभी को हम डाल देते हैं। धनिया पत्ता को भी इसमें हम डाल दे रहे हैं। इसके बाद हम अजवाइन को हम हाथ पे क्रश करके इसमें हम डाल देते हैं और नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही चटकदार अच्छी लगती है, तो हमने यहाँ डेढ़ चम्मच नमक डाला है और आधी नींबू के रस को हमने इसमें निचोड़ दिया है और थोड़ा सा इसमें हम तेल डाल देते हैं, सरसों तेल। इन सभी को हम मिला लेंगे। तो अभी ये थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम मिला लेंगे। इससे स्टफिंग करने में आसानी होती है। तो इस तरह से हमने इसे मिलाकर रख लिया है और अब हम आटे का डो तैयार करेंगे, जैसे हम रोटी बनाने के लिए तैयार करते हैं। तो यहाँ पे हम आटे को अच्छी तरह से गूँथ लेते हैं और एक मुलायम और सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आटा हमारी गूँथ चुकी है, तो इसके हम लोइया बना लेते हैं।
तो लोई हम थोड़े से बड़े साइज़ की बनाएँगे, जितने बड़े आपको बनाना हो। तो हमने यहाँ रोटी से थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी ली है। तो इस तरह से हम लोई को हाथों पे गोल कर लेते हैं और इसे हम बर्तन में लगा करके हाथों पे इस तरह से हम इसकी कटोरी बनाएँगे। और कटोरी जब इस तरह से बन जाएगी तो इसमें हम सत्तू वाला मिश्रण डाल लेते हैं और इसे हम हाथों से समेटते हुए इसे हम बंद कर लेंगे। तो सत्तू को हम इस तरह से दबाते हुए भी रहेंगे जिससे ये बाहर ना निकले। और इस तरह से हम इसे सत्तू वाला लोई तैयार कर लिए हैं और अब इसे हम बेल लेंगे। तो रोटी से हमने हल्का मोटा ही इसे बेल कर रखा है और इस तरह से हम इसे बेल लेते हैं। और अब हम तवे पर इसे सेक लेंगे। तो तवा हमने चढ़ा रखा है और ये काफ़ी गर्म भी हो चुकी है। तो इसमें हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और अब हम इस पे पूरी डालेंगे और इसे हम दोनों तरफ से अच्छी तरह सेक लेंगे। तो एक तरफ से ये हो चुकी है तो दूसरी साइड भी इसे हम पलट लेते हैं। और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पूरी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह हम एक और बना लेते हैं। और जब तक ये बन रही है हम यहाँ लोई भी तैयार करते रहेंगे और इसी तरह से हम सभी पूरी को बना लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरी बनता देख बच्चों से रहा नहीं जा रहा है और ये खाने को बेताब हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम पूरी बनाकर गर्मा गर्म बच्चों के लिए सर्व करेंगे और साथ में हम धनिया और आंवला की चटनी भी डालेंगे। इस तो पहले हम चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ आंवला लिए हैं, ये कच्चा आंवला है, इसे हमने काट कर गुठलियों को निकाल लिया है। और ये तीन सूखी लाल मिर्च है और यहाँ हमने आठ दस लहसुन की कलियाँ लिए हैं। इन सभी को हम तवे पर भून लेंगे।
तो यहाँ हम सभी को तवे पे भून लेते हैं। और अभी आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरह से भून चुकी है और ये पक भी चुकी है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और अब हम धनिया पत्ता को भी भून लेंगे। इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेते हैं उलट पलट कर। इस तरह से जब आप चटनी बनाएंगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसे आप छः से सात दिन तक इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं इस चटनी को, ये ख़राब नहीं होती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं धनिया पत्ता भी भून चुकी है, तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। यहाँ हमने इसे निकाल कर रख लिया है और इन सभी को हम मिक्सी जार में डाल करके इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हम पीस लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि चटनी बनकर तैयार हो चुकी है और इसे हम कटोरी में निकाल लेते हैं। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल इसमें डालेंगे और इसे हम मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चटनी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है और अब हम बच्चों के लिए पूरी के साथ इसे हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी और दिखने में भी काफ़ी लाजवाब बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.